एक टीचर जो 40's में थे उनका अपने स्टूडेंट के साथ अफेर हो जाता है प्रॉलम तब आया जब यह बाद लोग को पता चलने लगे अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारे मुवी कैरिड अवे इन 1996 के एक ड्रामा हॉलिवड मुवी में देखेंगे अगर आपको 4647 है वो अभी अपनी मदर के साथ रहता है क्योंकि उसकी तबियत बहुत ही खराब रहती है नेकसिन में हम देखते है कि जोसेफ एक टीचर है और टाउन के स्कूल में बढ़ाते थे अभी अभी उन्हें पता चला था कि सेमिस्टर खतम हो जाने के बाद टाउन की स्कूल ब जो उसी के स्कूल में काम करती थी इसका नाम था रोजली रात में हम रोजली की घर पर उसे डिनर करता हो देख सकते हैं रोजली का बेटा है जोसेफ का स्टूरेंट है यह दोनों बात कर रहे थे कि अब स्कूल बन होने वाला है तो उन्हें सीटी में जॉब मिल सकता है पर जोसेफ को इतना अच्छा नहीं लगता ये दोने छे साल से एक साथ थे तो रोजली वरी करती है क्या जोसेफ सचमुश में उससे शादी करेगा जोसेफ कहता है कि प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाना वो उसे प्यार तो बहुत करता है पर कमिट्मेंट से डरता है अगली दिन हम रोजली के बेटें जिसका नाम है रॉबर्ट इसको कैथरीन के साथ बात करता है देख सकते हैं कैथरीन उसे पुछते हैं का जोसेफ तुमारे फादर है रॉबर्ट ने कहा कि जाने की बात ज्युछते हैं क्छा करता है कि अगर में यहां पर रोज आई तो क्या आपको क्या प्रॉबल्म है जोसेफ कहता है कि Ng tud चाहो तब आ सकती है जोसेफ ने कहा कि आप बहुत अच्छे टीचर हो जोसेफ ने कहा कि मेरा लास्ट येर है इसके बाद मैं टीचिंग नहीं करूँगा कैथरीन बुछती है कि आप दुसरा क्या करोगे जोसेफ को इसका आंसर पता नहीं था जोसेफ के एक होबी भी थी हंटिंग करना एक दिन हंटिंग करकर वो वापस आया तो उसके मदर को देखने के लिए डॉक्टर आय हुए थे मदर को कैंसर है तो उसके बाद जादा टाइम अब बचा नहीं है जोसेफ ने अगर अपनी मदर की फिर से टीटमेंट करवाए तो सेफ दो-तीन मेहने और जिंदा रहेगे मदर को इतनी जादा तकलिफ हो नहीं देना चाहता अगली दिन स्कूल में बढ़ा कर जोसेफ जब घर पर आया तो कैथरीन वहाँ सोई हुई थी उसे बात करती है इस जगा के बारे में पूछने लगती है जोसेफ जब अंसर कर रहा था तो कैथरीन अपने कपड़े निकालने लग गए ये बात उसे बहुत गलत लगी और वो यहाँ से चला जाता है जरा आगे जाकर उसने अपना माइंड चेंज कर लिया उसने बापस आकर कहा हमें अफेर करना चाहिए इसके बाद ये दोनों इंटिमेंट हो गए जोसेफ कैथरीन से बुछता है कि मेरे पहले तुमारे और भी बॉइफ्रेंड्स थे कैथरीन ने कहा कि आफकोर्स थे पर तुम मुझे बेस्ट लगे अगली दिन जब जोसेफ रोजली के साथ था तो इसी situation के बारे में सोच रहा था रोजली बुछती है कि क्या हुआ तो जोसेफ कहता है मैं पूरी लाइफ तुमारे प्यार में रहा हूँ रोजली को बाद अच्छी लगती है आजा सीटी के स्कूल के साथ इनकी मीटिंग थी इस मीटिंग में डिसकस हो रहा था कि जिन टीचर के बास proper education है वो जाकर सीटी में पढ़ा सकते है जोसेफ के बास कोई भी degree नहीं पर बहुत सालों से वो पढ़ा रहा था उसके पास experience है फिर भी ये बात जादा matter नहीं करती है वो उसे जॉब नहीं देते तो जोसेफ भी उन्हें गालिया देकर वहाँ से निकल आया राद में रोजली ने जोसेफ से पुछा कि अब time आ चुका है तुम्हें मुसे शादी कर लेनी चाहिए जोसेफ ने कहा कि मैं तुम्हें सिर्फ खुछ करना चाहता हूँ रोजली कहती है मैं खुछ हूँ पर जोसेफ कहता है कि तुम्हारे एक सजबन से जादा खुछ हो रोजली इसे आंसर नहीं करती इस बात से दोनों बहुत अपसेट हो गए थे अगली दिन जोसेफ की मदर को देखने के लिए फिर से डॉक्टर आये हुए थे तो जोसेफ से कहते है कि कैथरिन के फादर भी एक बहुत अच्छे हंटर है वो गह रही थे कि उन्होंने वुल्फ देखा जाते जाते डॉक्टर अपनी गण जोसेफ को देखर जाते है अब वो ओल्ड हो चुके थे तो जोसेफ को हंट करने के लिए काम आएगी अगली दिन स्कूल से वापस आते वाग जोसेफ ने उसी वुल्फ को नोटिस किया वो जब घर पर आया तो कैथरिन उसको अल्डेडी वेट कर रही थी तो वो हमेशा उसके पास आ जाती और यह अपना अफेर कंटिन्यू करते मदर जोसेफ के लिए वरी करती थी पर जोसेफ ने कहा कि मैं ठीक हूँ आजकल वो बहुत ही खुश था पर फिर भी मदर ने आकर उसे बात की वो कहती है रोजली मेरे पास आई थी उसने मुसे बात की कहा तुम उससे शादी नहीं कर रहे क्या तुम मेरे मरने का वेट कर रहे हो जोसेफ कहता है कि मेरा अब जॉब नहीं रहेगा उसे provide कैसे कर सकता हो उसके साथ शादी कैसे कर सकता हो मदर कहती कि तूम ऐसा कुछ भी मत सोचो मेरे गुजर जाने के बाद तूमें house sale कर सकते हो रोजली की land है जहाँ अपर तूम farming कर सकते हो जोषेफ के पास एक बड़ा सा coin का pot भी था जिसमें बहुत सारे पैसे थे तो मदर कहती है अगर तुम उन्हें सेल करतो तो एक अच्छा हनीमून भी अफोर्ड कर पाओगे अपनी लाइफ को तुम बेटर बनाओ जोसेफ को भी बात अच्छी लगती है नेक सिन में जोसेफ सब को पोईटरी करना सिखा रहा था इसमें कैथरिन को उसने एक पेंटिंग को डिस्क्राइब करने के लिए कहा उसे कहती है कि किसी चीज़ को फिल करने के लिए आप उसे एक्सप्रियंस करो ऐसा जरूर ही नहीं होता ये जब सब वो बता रही थी तो रोजली यहाँ पर आकर जाती है योसेफ इसे जरा ओकोर्ड हुआ था सब लोग अपनी पोईटरी सबमीट करते तो कैथरिन ने अपनी पोईटरी में लिखा था कि अभी के अभी मुझसे मिलो स्कूल से घराते वक्त वो जोसेफ की गाड़ी में ही आई जोसेफ उस पर गुसा था कहता है स्कूल में मेरे साथ फ्लर्ट मत किया करो जब कैथरिन ने उसे इतना अरजनली बुलाया तो डर गया था यह शायद कैथरिन प्रिगनन्ट है कैथरिन गहती के ऐसा कुछ भी नहीं है पर जोसेफ फिर भी डर रहा था तो उसे चिडाने के लिए उसने हा कह दिया गाड़ी रोक कर जोसेफ बहार आ किया वो असने लग की और गयती है कि इस सिर्फ एक मजाग था जोसेफ गुसे में कहता है अब मैं तुम्हारे पास कभी भी नहीं आऊंगा कैथरीन वैसे ही रोड पर उसे रिजाने लग गए घर आकर ये दोनों इंटिमेट हो जाते है एक दिन सुबा सुबा जोसेफ किया कैथरीन के फादर आए वो गहते है मैंने सुना तुम भी एक हंटर हो क्योना हम दोनों हंट करने के लिए जाए हंट पर आने के बाद कैथरीन के फादर ने जोसेफ से का जब मुझे जरूरत होती है मैं उतना ही हंट करता हूँ फादर कहते कि मुझे एक दिन लगा था कि मैंने कायोटी देखा वो बहुत ही इंटरस्टिंग एनिमल होते है वो हमेशा उनके जरूरत से ज़ादा हंट करते है अगर हम उनकी हंटिंग करे तो डिजर करते है या इस सीन का कायोटी का रिफ्रेंस डारेकली जोसेफ के साथ है कैथरीन के फादर ने और कहा क्यो एनिमल एक कुट्टे की तरह ही है ये सारी बाते जोसेफ भी महसूस कर रहा था वो डरता है कि अगर कैथरीन के फादर को उसके बारे में पता चला तो उसका क्या हाल करेंगे आज कल अब जोसेफ की मदर की हालत और भी ज़रा खराब होने लग गई थी जोसेफ ने नोटिस किया था कि कैथरीन और रॉबर्ट एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन गए कैथरीन जोसेफ से पुछा क्या तुम रोजली के साथ शादी करने वाले हो जोसेफ कहता है कि हमारे बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए तो कैथरीन ने बात उसे प्रॉमिस करती है यह जब इंटिमेंट हुए तो ने एक साथ डॉक्टर ने देख लिया फिर डॉक्टर के साथ जोसेफ बात करता है डॉक्टर ने उसे कहा कि तुमने जो भी किया यह बहुत ही ज़ादा स्टूपीड है इससे तुमें कुछ भी नहीं मिलेगा जोसेफ कहता है कि मुझे मज़े आ रहे थे उसने अपने पूरी लाइफ में इस तरीके से कोई भी रिस्क नहीं लिया था और अब उसे मज़ा आने लग गया था वो जो भी कर रहा है इस बात को रिक्रेट नहीं करता एक दिन जोसेफ और रोजली चब कैफे में आये तब वहाँ बर कैथरिन और रोबर्ड भी खेल रहे थे इन दोनों को साथ देखकर कैथरिन रोजली के पास आई और कहती है आपका वेटा बहुत ही स्मार्ट है पर आज के लोग ज़रा डिप्रेस रहता है जोसेफ और तुम शादी करने वाली हो यह बात उसे अच्छी नहीं लगती जोसेफ ने कैथरिन से कहा कि तुम इसके बारे में जादा वरी मत करो हमारा हम देख लेंगे इसके बात जब जोसेफ रोजली को उसके घर पर छोड़ने के लाया तो रोजली उसके साथ इंटिमेट होना चाहती थी पर जोसेफ उसे मना कर देता है जोसेफ ने उसे यही कार में इंटिमेट होने के लिए कहा पर जोसेफ इस बात से मना करती है तो जोसेफ ज़रा गुसे में घर पर चला किया रागत में जोसेफ के साथ उसकी मदर बात करती है कहती है तो यह सब कर क्या रहे हो मदर को कैथरिन और जोसेफ के बारे में पता था जोसेफ कहता है कभी-कभी बुरी चीज़े करना भी बहुत फ़न होता है मदर भी फिर इस बात को ज़्यादा सीरिसली लेती नहीं आज रात बहुत बारिश हुए जोसेफ डारेक्ली रोजली के पास बहुच गया उसे अपनी सारी फ्रेस्टेशन बदा देता है वो गहता है हम दोनों की रिलेशन्शिप में पैशन ही नहीं है जो भी चीज़े हम करते हो बहुत ही ज़ादा बोरिंग है मैं तुमारे साथ अलग-अलग प्लेसेश घुमना चाहता हूँ जैसे तुम अपने एक साजबन के साथ थी उसी तरीके से मज़े करना चाहता हूँ उनकी बोरिंग रिलेशन्शिप से तंग आ गया था आक्चॉल में जोसेफ जब 18 साल का था तब से रोजली से प्यार करता है पर रोजली जोसेफ के फ्रेंड के साथ थी उसी के साथ उसने शादी की थी उसका husband फिर war में चला किया और उसकी date हो गे जोसेफ अपनी पुरी life रोजली को अपने फ्रेंड के साथ देखता आ रहा था वो हमेशा उन से जेलस होता अब जब रोजली उसके साथ थी तो हमेशा एक live जो उसके साथ उसने imagine की थी यह वो जीना जाता था यह सारी बाते रोजली को बताने के बाद तोनों intimate हो जाते हैं आज रात ही जोसेफ की मदर की डेट हो गए फ्यूनरल पर कैथरीन भी आई हुई थी सारे लोगों ने जो भी लेटर्स लिए थे इन्हें रोजली आंसर कर रही थी इसमें उसने कैथरीन का लेटर पड़ा इससे उसे पता चल गया कि जोसेफ और कैथरीन में अफेर है वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है उसने जोसेफ से कहा मैंने मेरी पूरी लाइफ तुमें दे दी और तुमने ये क्या किया जोसेफ कहता है कि तुम्हारी वज़े से मेरे बहुत सारे साल बरबाद हो गए थे मेरे यंग यर्स मुझे फिर से जीने थे इस बात पर और भी जादा अपसेड होकर वो चली गई रात में कैतरिन जोसेफ से मिलने के लिए आती है उसने कहा कि तुम मुझे शादी कर लो मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा वो रात बर यही काउच पर सो जाता है अगली दिन जोसेफ के फ्रेंड डॉक्टर रोजली को समझाने के लिए आए उन्होंने कहा कि लड़की बहुत ही अजीव है जोसेफ ने भी गल्ती कर दी वो तुम्हे उसे माफ कर देना चाहिए रोजली बहुत रोती है पर अब तक उसने जोसेफ को माफ नहीं किया रोजली का बेटा हमेशा चाता था कि रोजली और जोसेफ का ब्रेक अप हो जाए तो खुश था वो स्कूल में जोसेफ से बुचता है कि मेरे फादर कैसे थे वो हमें छोड़ कर क्यों किया उन्हें तो गवर्मेंट ने आर्मी जोईन करने के लिए कंपल सरी भी नहीं किया था जोसेफ कहता है तुम्हारे फादर मुझसे हर काम में बेटर थे वो मेरे सबसे अच्छे बेश फ्रेंड थे पर इस टाउन से हो तंग आ गए थे इसी वज़े से यहां से हो चले के जाते जाते रॉबर्ट जोसेफ से कह कर जाता है कि आज रात तुम्हारे पास कैथरिन के फादर आने वाले है ये बात सुनकर जोसेफ बहुत ही ज़दा डर गया उसने अपनी गन में गर निकाली और घर में चुप जाता है कैथरिन के फादर आने के बाद उससे कहते है तुम यहां कर कह रहे हो मैं सिर्फ तुमसे बात करना चाहता हूँ फादर ने कहा कि चैथरिन ने सिटी में भी यही सारी चीज़े की थी इसी वज़े से हम उसे यहां लेकर आये थे कैथरिन कह रही थी तुम उसे शादी करने वाले हो वो जोसेफ कहता है कि मुझे शादी नहीं करने वाला वो एक अच्छे लड़के को डिजर्व करती है कैथरिन के फादर ने कहा कि उसने तुमें भी फसाय हुआ है यह बात अब तक तुमने रियलाइज नहीं कि यह सब कहकर वो यहां से चले गए रात में कैथरिन जोसेफ से मिलने के लाई वो गहती कि तुम मुझे से शादी क्यों नहीं करते है जोसेफ ने कहा कि हम दोनों में एज डिफरेंस बहुत जादा है तुम्हें किसे बहुत अच्छे लड़के से शादी करनी चाहिए वो उसे कभी भी खुश नहीं रख पाएगा हम दोनों ने बहुत अच्छा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंट किया मैं इसे जादा अब कंटिनू नहीं करना चाहता कैथरिन हर्ट हो गए वो गहती है मैंने कुछ बुरी चीज़ की है बाहर अचानक से जोसेफ ने नोटिस किया कि आग लग चुकिया उसके सारे अनिमल्स के घर को कैथरिन ने आग लगा दी थी वो उने बचाने की कोशिश करता है और इसमें कैथरिन का होच जल कर मर गया जोसेफ ने फूचा कि तुमने ऐसा किया क्यो कैथरिन कहती कि मुझे लगा था तुम उने बचा लोगे इसके बाद उसके लाइफ से चली की अब जोसेफ डिसाइड करता है कि सब चीज़े छोड़कर वो रोजली के पास जाएगा उसने अपना कॉइन कलेक्शन सेल कर दिया रोजली के साथ शादी करकर उसके साथ यो वर्ल देखना चाता था रोजली जोसेफ से कहती है कि मुझे पता था कि तुम उसे प्यार करते हो पर इतने साल में तुमें इग्नॉर करती रही जो भी जोसेफ ने किया यो उसे अपनी गलती भी लगती थी वो से कहती है कैतरिन के साथ तुमें कुछ भी कमिटमेंट नहीं करनी थी इसे वज़े से तुम उसके साहथ थे जोसेफ कहता है कि शायद ऐसा हो सकता है पर मैं पूरी लाइफ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ लाइफ में आगे के सारे आडवेंचर तुम्हारे साथ में देखना चाहता हूँ कैथरिन अभ यहाँ से चली गई तो Rosalie को भी ज़्यादा प्रालम नहीं था वो भी Joseph के साथ ही रहना चाहती थी वोसे माफ कर देती है हम देखते हैं Joseph हमेशा जीज जगा पर जाना चाहता था ये Rosalie के शाथ हो वहाँ पर गया है इसे के साथ है a movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमयू के साथ तब दे के लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया